यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood Studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज संपूर्ण संसार में, प्रत्येक देश में, समाज में और हर व्यक्ति के निजी जीवन में समस्याएं और विपरीत परिस्थितियां दिनों दिन बढ़ती जा रही हैं। प्रकृति के पांचों तत्व और पांच विकार कभी बीमारियों के रूप में, कभी आपसी झगड़ों के रूप में, प्राकृतिक आपदाओं के रूप में, अत्याचार और भ्रष्टाचार के रूप में चारों तरफ दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में सर्वशक्तिवान, विश्व कल्याणकारी परम पिता परमात्मा हमें इन समस्याओं से निपटने की विभिन्न युक्तियां समझाते हैं। इन युक्तियों को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा गहराई से समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 14 सितंबर 75 के महावाक्यों के बारे में। अकाल तख्त नशीन और महाकाल मूरत बन समेटने की शक्ति का प्रयोग करो। भाई साहब, परमात्मा हमसे कहते हैं कि शक्तिशाली परिस्थितियों को मास्टर सर्वशक्तिवान स्थिति वाले ही सहज पार कर सकते हैं। तो सब सबसे पहले हम जानेंगे कि शक्तिशाली परिस्थितियों से क्या अभिप्राय है।
जो भी परिस्थितियां वर्तमान समय आ रही हैं वो अपने आप में शक्तिशाली हैं।
जी।
कोई भी पेपर, चाहे वो शारीरिक आ रहे हैं, मानसिक आ रहे हैं, प्रकृति के द्वारा आ रहे हैं, वो दिन प्रतिदिन अपने आप में उनका रूप बढ़ता जा रहा है, बड़े रूप में आ रहे हैं।
जी।
तो परमात्मा कह रहे हैं जितनी बड़ी परिस्थितियां शक्तिशाली हैं, ऐसे ही आपकी स्थिति भी सर्वशक्तिमान की हो। जब आपकी स्थिति इतनी ऊंची होगी तो परिस्थिति कितनी भी विकराल हो उस पर आप विजय प्राप्त कर सकेंगे। तो वर्तमान समय कलयुग का अंतिम समय आ गया है। अंत के समय में हर परिस्थिति अति का रूप लेती है। ऐसे समय में आपकी स्थिति भी बहुत शक्तिशाली चाहिए जो उन परिस्थितियों का आप सामना कर सको, उनको पार कर सको।
जी। ऐसा परमात्मा कहते हैं कि दिन प्रतिदिन प्रकृति द्वारा विकराल रूप से परिस्थितियां दिखाई देती जाएंगी।
अब तक यह साधारण परिस्थितियां हैं। विकराल रूप तो प्रकृति अब धारण करेगी, जिसमें विशेष आपदाओं का वार अचानक ही होगा। अभी तो थोड़ा समय पहले मालूम पड़ जाता है, लेकिन प्रकृति का विकराल रूप क्या होगा? एक ही समय प्रकृति के सभी तत्व साथ-साथ और अचानक वार करेंगे। किसी भी प्रकार के प्रकृति के साधन बचाव के काम के नहीं रहेंगे और ही साधन समस्या का रूप बनेंगे।
वर्तमान समय ऐसी परिस्थितियां आ रही हैं। साइंस जितने भी साधन बनाती है प्रकृति के तत्वों पर जीत पाने की, उतना ही कई बार वो साधन ही उसके लिए विघ्न बन जाते हैं।
जी।
साइंस के द्वारा पता चलता है कि अभी तूफान आने वाला है, भूकंप आने वाला है, मालूम पड़ता है, लेकिन जितना उनको मालूम पड़ता है उतना वो मुड़ जाता है, स्थान चेंज कर लेता है और अचानक कहीं ना कहीं से उसका विस्फोट होता है, बड़े रूप में आता है।
जी। हम्म।
तो परमात्मा कह रहे हैं कि अंत समय जब आएगा तो ये प्रकृति के पांचों तत्व एक साथ अटैक करेंगे। अभी कहीं कहीं छोटी छोटी पेपर्स परिस्थिति आती है, कहीं थोड़ी सी बाढ़ आ गई, कहीं सुनामी आ गई, कहीं आग लग गई, ज्वालामुखी फटे, तो ये अभी एक एक तत्व अपना रूप दिखा रहे हैं।
जी।
लेकिन इस कलयुगी सृष्टि के परिवर्तन के लिए पांचों तत्व एक साथ अटैक करेंगे। पांचों तत्वों का विकराल रूप होगा, बाढ़ भी, भूकंप भी, आग भी लगेगी, चारों तरफ से जैसे हाहाकार का वातावरण होगा। तो परमात्मा कहते हैं कलयुग का अंत बहुत पेपर्स के द्वारा, प्रकृति के परिस्थितियों के द्वारा होगा, इसलिए इसका रूप बढ़ता जाएगा। लेकिन ऐसे प्रकृति पर भी आपको जीत प्राप्त करने के लिए अपनी अकाल मूर्त की स्थिति में रहना है।
और इसलिए परमात्मा कहते हैं कि ऐसे समय पर प्रकृति के विकराल रूप का सामना करने के लिए किस बात की आवश्यकता होगी? अपने अकाल तख्त नशीन अकाल मूर्त बनने से महाकाल बाप के साथ-साथ मास्टर महाकाल स्वरूप में स्थित होंगे, तब ही सामना कर सकेंगे।
महाकाल के दो अर्थ हैं। परमात्मा को ऐसे कालों का काल महाकाल कहते हैं। काल माना समय, एक तो जिसने समय पर विजय प्राप्त की वो महाकाल स्थिति है, और दूसरा काल माना मौत, जिसको कहते हैं मृत्यु, उस मृत्यु पर भी विजय प्राप्त की। तो परमात्मा अजर अमर अविनाशी है, वो शरीर धारण नहीं करता जो उसको छोड़ना पड़े या मौत हो। और दूसरा उसने समय पर भी विजय प्राप्त की है, तो इसलिए महाकाल के रूप में उनकी पूजा होती है। उनके बच्चे मास्टर महाकाल समय पर भी विजय प्राप्त करें और अकाले मृत्यु पर भी विजय प्राप्त करें। वो तभी हो सकती है जब अपने अकाल स्वरूप में रह करके उस स्वरूप से फिर कर्म करें। तो परमात्मा हम सबको स्मृति दिलाते हैं, ये जो आत्मा का तख्त है शरीर के अंदर भ्रकुटी, ये अकाल तख्त है। तो जितना हम आत्मा अपने इस तख्त पर विराजमान रहती हैं, महाकाल की स्मृति में रहती हैं, उतना हम इन परिस्थितियों पर विजय प्राप्त कर सकते हैं।
जी, परमात्मा कहते हैं कि महाविनाश देखने के लिए मास्टर महाकाल बनना पड़ेगा। मास्टर महाकाल बनने की सहज विधि कौन सी है? अकाल मूर्त बनने की विधि है हर समय अकाल तख्त नशीन रहना। जरा सा भी देहभान होगा तो अकाले मृत्यु के समान अचानक के वार में हार खिला देगा।
इसलिए बहुत समय का अभ्यास चाहिए, आत्मिक स्थिति में रहने का अभ्यास। अकाल तख्त पर मैं आत्मा विराजमान हूँ, जिसको कभी कोई काल खा ही नहीं सकता। उस स्मृति को हम बार बार रिवाइज करें कि मैं आत्मा अकाल मूर्त हूँ और इस अकाल तख्त पर विराजमान हूँ। तो जब कोई भी ऐसी परिस्थितियाँ आएंगी जो अकाले मृत्यु के नज़ारे होंगे, अचानक अनेक आत्माएं, क्योंकि जब कोई बड़ा उपद्रव होता है, जब बड़ा तूफान लगता है, तो एक साथ हजारों आत्माएं शरीर छोड़ती हैं, भय का वातावरण बन जाता है। ऐसे समय में जब हम उस स्मृति में रहेंगे कि मुझे आत्मा को तो काल खा ही नहीं सकता, मैं महाकाल की बच्चा हूँ, तो उस स्मृति से निर्भय बन जाएंगे और उस विनाश के दृश्य को साक्षी होकर के देख सकेंगे और ऐसी आत्माओं को शक्ति और सकाश भी दे सकेंगे।
जी।
तो परमात्मा हम सबको उस अंतिम दृश्य के लिए, अंतिम सीन के लिए तैयार कर रहे हैं।
हम्म, बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि जैसे प्रकृति के पांच तत्व विकराल रूप को धारण करेंगे, वैसे ही पांच विकार भी अपना शक्तिशाली रूप धारण कर अंतिम वार अति सूक्ष्म रूप में ट्रायल करेंगे। अर्थात माया और प्रकृति दोनों ही अपना फुल फोर्स का अंतिम दाव लगाएंगे।
जब युद्ध के मैदान में कोई योद्धा देखता है कि मेरी बार बार हार हो रही है, तो अंतिम वार जो होता है तो बहुत फोर्स से अटैक करता है वो युद्ध के मैदान में भी कि एक बार तो हम विजयी हो जाएं, तो वो अंतिम वार बहुत बड़े रूप से करता है।
जी।
तो परमात्मा भी हम सबको कहते हैं कि इनके विदाई लेने का समय है। ये पांचों विकार अभी विदाई लेंगे और ये पांचों तत्व अभी जो विकराल रूप दिखाई दे रहे हैं ये सेवाधारी बनेंगे।
जी।
तो ये दस रूप का जो रावण गाया हुआ है, दस शीश वाला, ये पांच प्रकृति के और पांच माया के हैं।
जी।
ये दस शीश वर्तमान समय अपना अंतिम वार आजमाएंगे, क्योंकि इनकी विदाई का समय है, इनका अंत आने वाला है।
जी।
तो परमात्मा कहता है अभी वर्तमान समय कलयुग के अंदर पांचों विकारों का भी फुल फोर्स है।
हम्म। जी।
जी।
छोटे छोटे बच्चों के साथ क्या क्या हो रहा है, बलात्कार हो रहे हैं, हिंसाएं हो रही हैं, भ्रष्टाचार अति में जा रहा है। तो ये कलयुग के अंत में ये पांचों विकार अपना फुल फोर्स ले रहे हैं। वर्तमान समय अगर हम प्रकृति के तत्वों को भी देखते हैं तो कहीं ना कहीं इतना जोर से तूफान आता है, कभी कहीं पर आ रहा है, कभी कहीं पर आ रहा है। एक साथ वो तूफान कितने लोगों को बहा के ले जाता है, कितना धनराशि का, संपत्ति का नुकसान कर देता है।
जी।
तो परमात्मा कहता है अभी तो एक तत्व है, लेकिन इसके परिवर्तन के लिए, इस विनाश के अंतिम सीन में ये सब तत्व एक साथ अटैक करेंगे। एक तरफ विकारों का फुल फोर्स होगा और एक तरफ प्रकृति का फुल फोर्स होगा। आपको इन पांचों तत्वों पर और पांचों विकारों पर विजय प्राप्त करनी है। इसके लिए अपने आप को सर्व शक्तियों से समर्थ बनाओ और अकाल मूर्त अकाल तख्त नशीन रहने का अभ्यास करो।
जी। ऐसा परमात्मा कहते हैं कि जैसे किसी भी स्थूल युद्ध में भी अंतिम दृश्य ह्रास पैदा करने वाला होता है और हिम्मत बढ़ाने वाला भी होता है, ऐसे ही कमज़ोर आत्माओं के लिए भी ह्रास पैदा करने वाला दृश्य होगा। मास्टर सर्वशक्तिवान आत्माओं के लिए वह हिम्मत और उल्लास देने वाला दृश्य होगा।
जो कमजोर होंगे वो तो भयभीत हो जाएंगे उस दृश्य में दुखी होंगे, परेशान हो जाएंगे, हाय हाय करेंगे।
जी।
और जो शक्तिशाली आत्माएं हैं उनके अंदर हिम्मत आएगी, उमंग आएगा कि अच्छा है, ये जल्दी से परिवर्तन होगा तो हमारी नई दुनिया आएगी। तो उनके अंदर उमंग उत्साह बढ़ेगा, उनके अंदर हिम्मत आएगी कि कलयुग का विनाश हो रहा है, ये अति का अंत हो रहा है, इसके बाद तो हमारी नई सृष्टि आने वाली है। तो उनके अंदर उमंग उत्साह होगा। जो शक्तिशाली हैं, जिनको पूरा ज्ञान है, वो बहुत हिम्मत से उस दृश्य को पार कर लेंगे।
जी।
और कमजोर आत्माएं हाय हाय करके, दिल शिकस्त होकर के अति दुख का अनुभव करेंगी।
जी।
तो ये दोनों दृश्य अभी बहुत समीप दिखाई दे रहे हैं।
हम्म। पर सब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि ऐसे समय में जैसी स्थिति सुनाई उसके लिए विशेष कौन सी शक्ति की आवश्यकता होगी? सेकंड के हार जीत के खेल में कौन सी शक्ति चाहिए? ऐसे समय में समेटने की शक्ति आवश्यक है, जो अपने देह अभिमान के संकल्प को, देह की दुनिया की परिस्थितियों के संकल्प को, क्या होगा इस हलचल के संकल्प को भी समेटना है।
कई प्रकार के संकल्पों की हलचल, जब ऐसी परिस्थितियां आती हैं तो और अधिक संकल्प चलने लगते हैं।
जी।
क्या होगा, अब कैसे होगा, इसके बाद क्या होगा, अनेक प्रश्नों में आत्मा उलझ जाती है।
हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं जो विस्तार देह मान के हैं, कई संकल्पों का है, उसको समेटना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप समेटेंगे नहीं तब तक सेकंड में इस देह से डिटैच नहीं हो सकते।
जी।
तो बहुत ज़रूरी है हम इसका अभ्यास बहुत काल से करें।
अपने कोई भी दृश्य को देखें तो ये देखें संकल्पों की मेरी गति क्या है। बहुत स्पीड में संकल्प तो नहीं चल रहे हैं, क्या, क्यों, कैसे, ऐसे हुआ, वैसे हुआ, इसने ऐसा किया, उसने ऐसा किया। कई बार बातें होती हैं लेकिन उसके पीछे हमारा समय, हमारे संकल्प बहुत ज़्यादा, बहुत व्यर्थ चले जाते हैं।
हम्म।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं बच्चे ऐसे समय पर जब ये बहुत भयानक दृश्य सामने आएंगे विनाश के, उस समय आपके संकल्प बहुत सीमित चाहिए, संकल्पों पर कंट्रोल चाहिए, उसके लिए समेटने की शक्ति चाहिए। उनके संकल्पों को समेट करके आत्मिक स्थिति में स्थित हो जाओ कि मैं एक बिंदु हूँ।
हम्म।
जैसे बिंदु के अंदर, एक बीज के अंदर सारा वृक्ष समाया हुआ होता है, विस्तार नहीं होता। जब वो बीज धरनी पर डाला जाता है तो पौधा निकलता है, फिर उसका विस्तार होता है।
जी।
तो परमात्मा कहता है बहुत सारे संबंधों का, बहुत सारे हिसाब किताब का आपका विस्तार का वृक्ष बन गया।
हम्म।
अब इस वृक्ष को समेट लो सार में कि मैं आत्मा बिंदु हूँ। जब ये प्रैक्टिस करोगे तब प्रश्नों की हलचल से परे रह सकते हो, व्यर्थ से बच सकते हो और एक सेकंड में उस आने वाली परिस्थिति को निर्णय कर सकते हो।
बिल्कुल। हम्म।
जब अपने स्वस्वरूप में स्थित होंगे तो दृश्य जो आने वाले हैं उनका साक्षात्कार होगा। ये ऐसे हो सकता है, इसमें ऐसे पार किया जा सकता है।
हम्म।
तो बहुत क्लीन बुद्धि उस समय चाहिए और उसके लिए हमारी समेटने की शक्ति, सब बातों को समेट लिया जाए, फुल स्टॉप, सोचना नहीं है।
हम्म। जी। वैसे परमात्मा कहते हैं कि शरीर और शरीर के सर्व संपर्क की वस्तुओं को भी वह अपनी आवश्यकताओं के साधनों की प्राप्ति के संकल्प को भी समेटना है। घर जाने के संकल्प के सिवाय अन्य किसी संकल्प का विस्तार ना हो। बस यही संकल्प हो कि अब अपने घर गया के गया, शरीर का कोई भी संबंध व संपर्क नीचे ना ले आ सके।
इसके लिए बहुत काल से पराम रहने का अभ्यास चाहिए, क्योंकि हम लोगों ने बहुत साधन बना लिए, बहुत विस्तार में चले गए हैं।
जी।
सेवाओं का विस्तार है, साधनों का विस्तार है, संबंधों का विस्तार है, उस विस्तार में बुद्धि भटक गई है। परमात्मा कहते हैं विस्तार को सार में तभी समेटा जा सकता है जब बार बार स्मृति रिवाइज हो कि मुझे घर जाना है, मुझे वापस जाना है। बार बार जब हम ये मंत्र पक्का कर लेंगे कि जाना है, जाना है, जाना है, माना सब बातों से उपराम हो जाएंगे। और उपराम होते ही कोई बात अच्छी नहीं लगी जिसमें बुद्धि जाए।
आवश्यकताएं भी सीमित हो जाएंगी। एक दो रोटी खाई, प्रभु के गुण गाए, जैसे एक की लगन में मग्न है, कहीं पर भी बुद्धि का विस्तार न हो, तब हम इन पेपर्स में पास हो सकेंगे।
जी।
तो परमात्मा हम सबको बार बार प्रैक्टिस कराते हैं। हमारी दीदी जी, दीदी मनमोहिनी की बात शायद आप जानते हो, दीदी जी को एक साल लास्ट दिनों में जब उनको अव्यक्त होना था, बहुत सारा विस्तार, इतनी बड़ी जवाबदारियां उनके हाथ में थी, पूरा यज्ञ ही उनके हाथ में था, कारोबार में बहुत व्यस्त रहती थी, लेकिन एक साल से बार बार कहती थी अब तो घर जाना है, अब तो घर जाना है, अब तो घर जाना है। सब कुछ समेट लिया था और एक सेकंड में ऐसे शरीर से निकल के आत्मा चली गई। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं कि अब ये प्रैक्टिस करो कि अब घर जाना है, वापस जाने का समय है। तो जहाँ जहाँ भी विस्तार में बुद्धि जाती है वो अपने आप समेट जाएगी।
बिल्कुल, जब एक बार ये धुन लग जाती है कि मुझे वहाँ जाना है तो जहाँ हम ऑलरेडी होते हैं वहाँ से समेटना अपने आप ही शुरू कर देते हैं। बस अब परमात्मा कहते हैं कि जैसे इस समय साक्षात्कार में जाने वाले साक्षात्कार के आधार पर अनुभव करते हैं कि मैं आत्मा इस आकाश तत्व से भी पार उड़ती हुई जा रही हूँ, ऐसे ही ज्ञानी व योगी आत्माएं ऐसा अनुभव करेंगी। उस समय ट्रांस की मदद नहीं मिलेगी, ज्ञान और योग का आधार चाहिए।
एक है दिव्य बुद्धि और एक है दिव्य दृष्टि।
जी।
वर्तमान समय जो ट्रांस का पार्ट चलता है वो दिव्य दृष्टि का पार्ट है। ये तो एक परमात्मा की तरफ से वरदान है, देन है और कुछ आत्माओं को प्राप्त है। तो जब ट्रांस में जाती हैं हमारी बहनें तो इस सृष्टि से जैसे उड़ते हुए पार जा रही हैं, आकाश तत्व से भी पार जा रही हैं, उनका अनुभव होता है और वो अनुभव अपना वर्णन करती हैं। लेकिन जब अंतिम समय है तो सब आत्माओं को उड़ना है और वो वरदान सबको प्राप्त नहीं है।
हम्म।
तो बुद्धि का वरदान है। तो जितना बुद्धि ज्ञान युक्त होगी कि अब समय नाटक पूरा होने का है, अब वापस जाने का ये समय है, तो हमारी बुद्धि अपने आप इस देह से, संसार से, इस आकाश तत्व से परे चली जाएगी। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं अभ्यास करो कि मैं आत्मा बुद्धि के विमान से इन पांच तत्वों के मांडवे से पार जा रही हूँ।
जी।
तो समेट लेंगे और समेट करके सब बातों से उपराम हो जाएंगे और अपने घर का अनुभव होगा कि मैं आत्मा इस संसार से पार हूँ।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि इसके लिए अब से अकाल तख्त नशीन होने का अभ्यास चाहिए।
जब चाहे अशरीरीपन का अनुभव कर सकें। बुद्धि योग द्वारा जब चाहे तब शरीर के आधार में आए। अशरीरी भव का वरदान अपने कार्य में अब से लगाओ।
कोई भी कर्म करने के लिए जैसे मैंने इस शरीर को धारण किया है और कार्य पूरा हुआ, शरीरी स्थिति में स्थित हो गए। अब इसके लिए यही अभ्यास चाहिए कि मैं आत्मा इस भ्रकुटी के अकाल तख्त पर विराजमान हूँ। ये मेरा असली तख्त, असली निवास स्थान है। तो जब बार बार ये स्मृति करेंगे तो अशरीरी भव का जैसे वरदान मिल जाएगा। अशरीरी भव माना इस शरीर से अलग, मैं एक आत्मा हूँ, मैं एक लाइट हूँ।
जी।
उस स्वरूप में आत्मा स्थित हो जाएगी तो इस देहभान से अपने आप डिटैच हो जाएगी।
हम्म।
तो ये अभ्यास जितना हमारा होगा उतना हमारे सब संकल्प अपने आप समा जाएंगे, एक स्वरूप में स्थित हो जाएंगे।
जी। जी।
जो हमारे संकल्पों का बहाव है, इधर उधर भटक रहे हैं, वो एकाग्र हो जाएंगे और आत्मा अपने स्वरूप में स्थित होते अनुभव करेगी जैसे मैं इस देह से, इस देह की दुनिया से, इन प्रकृति के पांचों तत्वों से पार जा रही हूँ।
जी। जी।
तो उसका अभ्यास चाहिए।
हम्म। वैसे परमात्मा कहते हैं कि ऐसे समय में श्रीमत कैसे लेंगे? टेलीफोन व टेलीग्राम से वायरलेस सेट है, चाहिए तो वायरलेस, लेकिन सेट है। वायरलेस की सेटिंग कैसे होगी? बिल्कुल वाइसलेस, वाइसलेस बनना ही वायरलेस सेट की सेटिंग है। ज़रा अंश के भी अंश मात्र विकार वायरलेस के सेट को बेकार कर देगा।
वास्तव में जब ऐसा समय आता है जब साइंस के कोई साधन काम नहीं करते, न टेलीग्राम, न टेलीफोन, न वायरलेस इस कलयुग का कोई सेट, जब ये सब फेल हो जाएंगे तब परमात्मा के डायरेक्शंस, उनके इशारे कैच करने के लिए बहुत वाइसलेस बुद्धि चाहिए।
जी। जी।
वाइसलेस बुद्धि ही वायरलेस की सेटिंग है। माना यहाँ बैठे हुए हम परमात्मा के साथ मिलन मना सकते, उनके इशारों को कैच कर सकते हैं, उनकी टचिंग को भी कैच कर सकते हैं। तो परमात्मा अपने बच्चों को कहते हैं कि अगर बुद्धि के अंदर कोई भी विकार टच करेगा तो ये जो वायरलेस सेट है, कनेक्शन है जो अंदर अंदर जुड़ा हुआ, खराब हो जाएगा।
हम्म।
क्योंकि इस पर बहुत ध्यान देना पड़ता है। जब भी मौसम बिगड़ता है तो वायरलेस सेट डिस्टर्ब हो जाते हैं।
हम्म।
ऐसे ही अगर कोई भी विकार उत्पन्न हो गया तो जो वायरलेस है, माना हम यहाँ बैठे परमात्मा से जो मिलन मनाते हैं, रूह रिहान करते हैं, वो बिगड़ जाएगा। इसलिए बहुत वाइसलेस स्थिति, बहुत पवित्र विचार चाहिए जिसमें मन बुद्धि के अंदर जरा भी अपवित्रता का अंश टच न करे।
हम्म।
जब ऐसी वाइसलेस स्थिति होगी तब ये वायरलेस सेट काम करेगा और परमात्मा से हमारा मिलन हो सकेगा।
हम्म, बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि इसलिए महीन रूप से स्वयं के स्वयं ही चक्कर बनो।
तभी प्रकृति और पांच विकारों की अंतिम विदाई के वार को विजयी बन सामना कर सकेंगे। यही प्रकृति वार करने के बजाय बधाई के नज़ारे सामने लाएगी, चारों ओर जय जयकार की शहनाइयाँ बजाएगी और परमात्मा के विजय माला के मणके विश्व के बीच प्रसिद्ध होंगे।
ये अंतिम दृश्य ऐसे ही जब प्रकृति जीत आत्मा बन जाएगी, वाइसलेस स्टेज उसकी बन जाएगी, तब ये प्रकृति सहनाई बजाएगी, माना हमारा स्वागत करेगी, हमें नुकसान नहीं पहुंचाएगी, परेशान नहीं करेगी, लेकिन हमारी सेवक बन जाएगी।
जी।
तो परमात्मा हम सबको ऐसी अकाल तख्त स्थिति में स्थित करने के लिए सब संकल्पों को समेटने की बात कर रहे हैं कि अपने संकल्पों को बिल्कुल पवित्र और शुद्ध बना लो, वाइसलेस बना लो, ताकि परमात्मा की श्रीमत को कैच कर सको और इस देह से और प्रकृति से, इस वार से बच सको।
जी। जी। हाँ जी।
क्योंकि माया अपना विकराल रूप दिखा रही है, प्रकृति अपना विकराल रूप दिखा रही है, इन सब पर तुम्हारी विजय होगी और जब विजयी बच्चे बन जाओगे तब ये प्रकृति आपका स्वागत करेगी, सहनाई बजाएगी, माना आपको नई दुनिया के लिए श्रेष्ठ पद दिलाने के निमित्त बनेगी।
हम्म। और इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि अगर समय पर जागेंगे या यह सोचेंगे कि समय तैयार कर ही देगा या समय पर हो ही जाएगा, तो ब्राह्मण वंश के बजाय क्षत्रिय वंश के हो जाएंगे। इसलिए यह आधार भी नहीं लेना। बस अब इस स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि शक्तिशाली विपरीत परिस्थितियों का सामना करने के लिए हमें मास्टर सर्वशक्तिवान व अकाल तख्त नशीन की स्थिति में स्थित रहने के अभ्यास को बढ़ाना है। परमात्मा ने बताया कि वर्तमान समय अनुसार हमें समेटने की शक्ति को धारण करना है। बुद्धि में रहे कि हमें घर जाना है, अन्य कोई भी विस्तार में लाने का संकल्प ना आए। परमात्मा ने बताया कि परिस्थितियों के समय ईश्वरीय श्रीमत लेने का साधन है अपनी बुद्धि को वाइसलेस बनाना। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और Avyakt vaani के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, प्रकृति के विकराल रूप का सामना करने के लिए महाकाल बाप के साथ-साथ मास्टर महाकाल स्वरूप में स्थित होना है। मास्टर महाकाल बनने की सहज विधि, हर समय अकाल तख्त नशीन रहना, अर्थात जरा सा भी देह भान न हो। अंतिम समय में परमात्मा से श्रीमत प्राप्त करने के लिए बिल्कुल वाइसलेस बनना ही वायरलेस सेट की सेटिंग है।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood Studio से संपर्क करें।